हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Reasoning by Highway classes में। पीडीएफ वगैरह के लिए आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो सकते हैं। हम लोग जो ये Reasoning डिस्कस कर रहे हैं ये आने वाले विभिन्न प्रतियोगी एग्जाम्स के लिए उपयोगी होगी। जैसे आपके रेलवे का एग्जाम ग्रुप डी का लगा हुआ है, यूपी ट्रिपल एस सी पेट का लगा हुआ है, यूपीएसआई का लिया हुआ है, बैंक में ऑफिस असिस्टेंट ग्रामीण बैंक का लगा हुआ है, और आपके जो, आपके टीचर्स एग्जाम जितने भी हैं जिसमें Reasoning पूछी जाती है, तो जो चैप्टर आपके एग्जाम में पूछा जा रहा हो उस चैप्टर को आप विधिवत तैयार कर लें हमारे साथ, तो आपकी Reasoning अच्छी हो जाएगी। हम यहाँ पर आपको पूरा थ्योरी पढ़ा रहे हैं पहले, और थ्योरी के बाद में इसकी प्रैक्टिस भी कराएंगे, ठीक है। मतलब जो आपके क्वेश्चन विभिन्न एग्जामों में पूछे गए हैं उन सभी एग्जामों को हम लोग तैयारी यहाँ पर कर लेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो जब दो से अधिक पासे दिए गए हों वो वाला केस हमको क्या कहता है। जैसे इसमें हम लोग पार्ट नंबर छः देख रहे हैं, और अगर आपने पार्ट नंबर ये छः डायरेक्ट देखा तो आपको देखने से कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, आपको पांचों पार्ट्स देखने पड़ेंगे तभी उसका कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दीजिए, जिसमें आपको लिखा हुआ है, डाइस जो है pasa trick एंड कॉन्सेप्ट, तो वो चैप्टर दिया गया है, पूरा प्लेलिस्ट बनी है यूट्यूब पर, reasoning by highway classes YouTube पर, तो आप वहाँ से देख सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर भी आप देख सकते हो। तो आज देख रहे हैं उसमें आज जब हम दो से अधिक पासे की बात करते हैं तो मतलब हमको तीन पासे दिए जाएंगे या चार दिए जाएंगे, पांच दिए नहीं जाते हैं ज़्यादातर, तीन या चार। तो देखिए उस स्थिति में हम लोगों को कैसे अटेम्प्ट करेंगे इस चीज़ को। तो देखिए जब भी आपको, जैसे सबसे पहले हमने जो केस पढ़ा था वो केस था कि जब हमें एक पासा दिया जाए और एक पासे में हमने दो केस पढ़े, एक तो हमारा था मानक पासा और एक था सामान्य पासे, दोनों की प्रैक्टिस भी कर ली है, मतलब थ्योरी के साथ साथ में, और जो है थ्योरी भी पढ़ ली है। फिर हमने कहा कि जब आपको टू पासे दिए जाएंगे, टू पासे में हम लोगों ने तीन केस पढ़े, एक केस वन कॉमन ट्रिक और दूसरा टू कॉमन ट्रिक एंड तीसरा नो कॉमन ट्रिक जो हमने कल पढ़ा है। आज जो हम लोग पढ़ रहे हैं मोर देन टू पासे जब हम लोगों को दिए जाएं, जब मोर देन टू पासे दिए जाएंगे तो उस स्थिति में हम लोगों को क्या करना पड़ेगा। देखो जब मोर देन टू की बात है तो जो ये आप वन में और टू में सीख चुके हो वही मोर देन टू में लगेगा। आइए इस चीज़ को हम आपको बताते हैं कैसे। देखिए सबसे पहले जब भी आपको दो से अधिक पासे दिए जाएं तो आप ऐसे पासे को पकड़ेंगे, ऐसे दो पासे को पकड़ेंगे जिनसे हमारा आंसर निकल रहा हो, जिनसे हमारा आंसर निकल रहा हो, और उसमें जो आपको लगाना है वो वन कॉमन ट्रिक लगाना है। अगर बन जाए तो अच्छा है, नहीं तो आप टू कॉमन ट्रिक लगा सकते हो, ठीक है। नो कॉमन ट्रिक का आपका सवाल नहीं देखने को मिलता है और ना ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो बस आपको ध्यान इतना देना है कि जब भी हमें दो से अधिक दिए जाएं तो उस स्थिति में हम लोगों को क्या करना है, उस स्थिति में हमें हम लोगों को ऐसे पासे ढूंढने हैं जिसमें कम से कम वन कॉमन हो। क्या कॉमन हो? वन कॉमन हो, ये हम लोगों को देख के चलना है। जैसे यहाँ पर पूछा गया है कि तीन के विपरीत कौन सा अंक होगा, तो तीन के विपरीत अगर अंक जानना है तो आप ऐसा पासा देखो जिसमें तीन हो। तो आपने देखा ये एक पासा नंबर एक, और ये पासा नंबर दो और ये पासा नंबर तीन। तो आप देख रहे हैं तीसरे पासे में आपको तीन दिखा, तो आप देखो यहाँ तीन है, ऐसा पासा ढूंढो जहाँ पर छः हो, तो आपने देखा इसमें छः है, इसमें भी छः है, लेकिन आप और भी एक बात देख रहे हैं इसमें पाँच है और इसमें भी पाँच है, यानी कि सवाल तब भी लग जाएगा क्यों चूंकि हमारा तीन कॉमन नहीं है। तो आप इस सवाल को ऐसे लगा सकते हो, इस सवाल को दो कॉमन ट्रिक से। हमने बताया था किसी भी पासे की अगर दो जो है कॉमन हो जाते हैं, जैसे पाँच छः यहाँ पर कॉमन है, यहाँ पर भी पाँच छः कॉमन है, तो हमारा जो बचेगा वो उसके अपोजिट होगा। जैसे यहाँ तीन बचा और यहाँ चार बचा, इसका मतलब हमारा आंसर आ चुका है तीन के विपरीत क्या है चार, और चार के विपरीत है तीन। यहाँ से ये फर्स्ट जो है मेथड हो गया। अच्छा, सेकंड मेथड हम वन कॉमन ट्रिक से लगा सकते हैं। अगर कहीं पर वन कॉमन ट्रिक ऐसी आ रही हो, कोई भी पासा पकड़ो, हमारा आंसर आना चाहिए किसी पासे से। देखो यहाँ पर देखना, तो आप देख रहे होंगे जैसे पासा नंबर एक और पासा नंबर दो में सिर्फ आपको चार कॉमन मिल रहा है। तो जब आपको चार कॉमन मिल रहा है तो घड़ी की दिशा में घुमा दो पासा नंबर एक को, तो चार फिर पाँच और फिर छः। अब इसको भी घुमाओ घड़ी की दिशा में, तो चार और फिर एक और फिर दो। ये पूरा हम बता चुके हैं घड़ी की दिशा में कैसा क्या है, तो ये पूरा आप सीख चुके होंगे। तो अब देखो पाँच के अपोजिट हो गया एक और छः के अपोजिट हो गया दो। अब चार के अपोजिट क्या अंक होगा जो हमको दिखाई नहीं दिया, जो इसमें है ही नहीं भाई। टोटल पासे में छः से ज़्यादा तो अधिक अंक हो नहीं सकते हैं। तो आप देखो एक के अपोजिट पाँच हो गया, दो के अपोजिट छः हो गया, चार के अपोजिट वो अंक होगा जो हमको यहाँ है ही नहीं, तो चार के अपोजिट तीन अंक होगा, तो इसका राइट आंसर तीन है, तब भी वही आंसर आएगा। तो इसका हमसे पूछा गया था तीन के विपरीत कौन सा अंक होगा, तो तीन के विपरीत अंक होगा चार, ये राइट आंसर है। तो आप समझ गए होंगे कि मोर देन पासा को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। और इतना ही नहीं, अभी हमारे पास और भी सवाल हैं। देखो यहाँ पर हमसे पूछा गया है चार के विपरीत कौन है, तो चार के विपरीत अगर पूछना है तो आप देखो चार तो तीन जगह भी दिख रहा है, यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है। जैसे हमारा आंसर हो जाए वैसे हम लोग कर लेंगे। तो अगर आप इन दोनों पासा को देखोगे, जैसे ये पासा नंबर हम लोग एक डाल दें और इस पासा नंबर दो डाल दें और इसे पासा नंबर तीन डाल दें, तो आप तीनों पासा में देख रहे होंगे आपको पांच दिखाई दे रहे, मतलब चार दिखाई दे रहे होंगे, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार। अगर आप पासा नंबर एक और दो को पहले देखो, पहले अच्छा दो तीन को देखो, यहाँ भी पाँच दिख रहा है, यहाँ भी पाँच, यहाँ भी चार, यहाँ भी चार, तो ये दोनों कॉमन हो जाएंगे तो एक के अपोजिट तीन आएगा, जिससे हमारा आंसर क्लियर नहीं हो पाएगा। चूंकि हमको एक के अपोजिट तीन नहीं चाहिए, हमें चार के अपोजिट चाहिए था। तो अब इन दोनों पासों से बात नहीं बनी है। अब हम कोई दूसरा पासा देख रहे हैं, जैसे पहला और दूसरा देखो, तो यहाँ पर आपको पासा एक चार दिया गया और यहाँ एक दिया गया, तो देखो यहाँ चार है और यहाँ चार है, लेकिन यहाँ एक है, यहाँ भी एक है, तो यहाँ से जो आंसर निकलेगा वो निकलेगा पाँच के अपोजिट छः का, पाँच के अपोजिट छः का निकलेगा, लेकिन हमारा अभी चार के अपोजिट नहीं आ पाया। अब देखो अब हमें ऐसा पासा ढूंढना है जिसमें हमारा कोई वन कॉमन हो जाए, तो देखो अगर आप देखेंगे पहले पासे को और तीसरे पासे को, जब पहले पासे में देख रहे हैं तो यहाँ चार है, यहाँ भी चार है, ठीक है, एक कॉमन हुआ। यहाँ एक है, यहाँ एक नहीं है, यहाँ छः है, यहाँ नहीं है, तो हम लोग कहेंगे पासा नंबर एक एंड पासा नंबर तीन से हमारा आंसर निकलने जा रहा है। तो जो एक कॉमन है उसको पकड़ घुमा देंगे, तो कॉमन क्या है चार, यहाँ भी कॉमन क्या है चार, तो हम लोग चार को पकड़ेंगे, चार और घड़ी की दिशा में घुमाओ पहले पासे को, चार के बाद में एक और फिर छः, इसको भी घड़ी की दिशा में घुमाओ तो चार और चार के बाद तीन और तीन के बाद पाँच। तो यहाँ से हमारा आंसर क्लियर हो चुका है कि छः के अपोजिट पाँच होगा और पाँच के अपोजिट छः होगा, तीन के अपोजिट एक होगा और एक के अपोजिट तीन होगा, चार के अपोजिट वो अंक होगा जो इसमें है ही नहीं। अब बताओ कौन सा अंक नहीं है इसमें, चार के अपोजिट कौन सा अंक गायब है, तो आप देख रहे होंगे दो कहीं नहीं दिख रहा है, तो चार के अपोजिट क्या होगा, दो होगा। तो इसका राइट आंसर होगा चार के विपरीत कौन सा अंक है, तो राइट आंसर है डी। तो देखें आपने किस तरीके से हम लोग अपना आंसर करना चाह रहे हैं, ठीक। अगर आप देखो इस चीज को देखो पासा नंबर दो और तीन के, तो आप देखेंगे यहाँ पर ये पाँच और चार और ये पाँच चार कॉमन हो गए, तो एक के विपरीत क्या हो गया, तीन हो गया। अगर हमसे पूछते कि तीन के विपरीत, तब हम दो ये दोनों पासा ले लेते। जैसा हम लोग चाहिए होता है आंसर उसी हिसाब से हम लोग पासा चुनते हैं, ये होता है मोर देन टू में। बस अगर आपने पासा नंबर मतलब वन कॉमन पासा वाला और टू कॉमन पासा वाला अगर पढ़ा है सवाल जो हमारे पीछे के पांच लेक्चर पढ़े हैं आपने, तो आपको लिए बड़ा, बड़ा आसान होगा। अब देखिए मान लेते हैं इसमें डिजिट है ही नहीं, मतलब अंक है ही नहीं यहाँ पर लेटर, तो कैसे सॉल्व करोगे। तो देखो ए के विपरीत पूछा गया कौन सा अंक है, तो देखो ए किसमें, ए तो पहले वाले पासा में भी है ए, और दूसरे पासा में भी नहीं है ए, और तीसरे में भी है ए, तो हम कौन सा लें। तो हाँ, अगर हम देखें, अगर हम देखें कि यहाँ पहले और दूसरे में बन रहा है आंसर कि नहीं बन रहा, चूंकि हमको ए के विपरीत चाहिए, तो यहाँ पर देखो ए के विपरीत कैसे आंसर आ पाएगा, तो यहाँ यक्स है कि यहाँ, यहाँ यक्स है नहीं है, यहाँ यम है, यहाँ यम है नहीं है, यहाँ ए है, यहाँ एम है, कोई कॉमन नहीं मिला। अब तीस पहले और तीसरे में पहुंचो, तो यहाँ यक्स है क्या, यहाँ यक्स है नहीं है, यहाँ यम है क्या, यहाँ यम है नहीं है, यहाँ ए है क्या, यहाँ ए है हाँ है। वन कॉमन ट्रिक से ये सवाल सॉल्व हो सकता है। आपके पास वन कॉमन ट्रिक आ गई, लेकिन अगर आप थोड़ा सा और देखें कुछ और मिल रहा हो शायद, तो चूंकि हमको ए के विपरीत चाहिए, तो देखो यहाँ यल है, तो यहाँ यल है नहीं है, यहाँ पी है, यहाँ पी है हाँ है, यहाँ वाई है, यहाँ वाई है हाँ, तो इसका मतलब आप समझें तो ये दोनों यानी कि कौन कौन से, पी वाई और यहाँ पी वाई, ये तो कॉमन चले गए, बचा क्या, ए के अपोजिट एल। भैया बड़ा सुंदर सा सवाल का आंसर आ चुका है, ए के अपोजिट एल होगा। तो क्या देखें, दो और तीसरे से, टू एंड तीसरे से, तो एल के अपोजिट ए आ गया या ए के अपोजिट एल हो गया, राइट आंसर सी हो गया। मान लेते हैं कि अगर आपने पासा नंबर एक और तीन लिया होता वन कॉमन ट्रिक से, तो पासा नंबर एक एंड जो है तीन से। वन एंड थ्री पासा नंबर हम लोग लेते तो इसमें ए कॉमन था तो ए और घड़ी की दिशा में घुमाते तो यक्स और फिर यम, और इसमें घड़ी की दिशा में पहले ए लेते फिर घड़ी की दिशा में घुमाते वाई और फिर पी। अब देखो यहाँ से एक बात क्लियर हो रही है कि यम के अपोजिट पी हो गया, यक्स के अपोजिट वाई हो गया। अब देखो आप जो लेटर इसमें देख रहे हो वो आपको यही लेटर है कि A X M L P Y, वही सारे लेटर हैं, तो सब कुछ आ गया लेकिन यल नहीं आया, तो इसका मतलब यहाँ पर यल होगा। अगर यह लेटर कुछ अलग होते, जैसे हम लोग यहाँ पर सोच ही नहीं वही लेटर ना घूमते, तो हम ये नहीं कह पाते कि ए के अपोजिट यल होगा। अब पता नहीं कौन सा अक्षर होगा पूरे ए बी सी डी में, इसलिए अंक में तो कह सकते हैं, अंक में अगर कोई अंक बचता है तो हम लोग कह सकते हैं कि भाई अब तो यही तुम बचे हो, लेकिन यहाँ हम नंबर और सीरीज में ऐसा कुछ नहीं कह सकते सिंबल वगैरह में। तो यहाँ पर थोड़ा आप लगा सकते हो, जब कभी भी ऐसे सवाल आ जाए तो खास कर ये पकड़ा करो, कोई दो कॉमन मिले तो दो कॉमन में ये तीसरा हो जाता है, और कभी कभार ये दो कॉमन में भी सवाल गलत हो जाता है, कहीं कहीं जगह पर दो से ज़्यादा कॉमन होते हैं। वो चीज़ अभी लास्ट में आपको इस बात समझ में आएगी, पहले इतना छोटा छोटा समझो कॉन्सेप्ट, ओके। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर ये है जो है सिंबल। अब ये वो सारे सिंबल वही हैं जो रिपीट कर रहे हैं, बाकी आपको एक्स्ट्रा कोई ऐसा सिंबल नहीं है। तो आपसे पूछा जा रहा है इस सवाल में ये जो है इसके जो है कालांकित वृत्त के विपरीत क्या होगा। तो कालांकित वृत्त है नहीं, मतलब यहाँ रेड है, मतलब समझ रहे हो, ये जो आपका जो है गोल गोल सा, कालांकित की जगह पर यहाँ रेडांकित कर दो <laughs> ठीक है। तो ये वाला वृत्त हमको पूछा गया, मतलब जिसमें हमने ऐसे ऐसे किया है, ये वाला वृत्त आपसे पूछा गया, वृत्त के अपोजिट क्या होगा, जिसमें ठोस वृत्त टाइप में ये बना हुआ है। तो इसके विपरीत आपको जानना है, तो कैसे जानोगे? सबसे पहले आप देखो कोई कॉमन मिले तो ये पासा नंबर हो गया एक, और ये पासा नंबर हो गया दो, और ये पासा नंबर हो गया तीन, ठीक है। अब समझो यहाँ पर कैसे आंसर आएगा हमारा। तो अभी इसके अपोजिट चाहिए तो देखो स्टार है ये और ये प्लस, कहीं पर ऐसी जगह ढूंढो जहाँ पर स्टार और प्लस दोनों हो, तो स्टार प्लस इसमें है नहीं है, स्टार प्लस इसमें है नहीं है, बन पाया। तो यहाँ देखो ये ये वृत्त है, तो वृत्त में देखो त्रिभुज और प्लस, पासा नंबर दो में त्रिभुज अगर प्लस कहीं मिल जाए तो त्रिभुज और प्लस भी हमको कहीं नहीं मिला, इसका मतलब दो दो कॉमन नहीं मिल रहे हैं, एक कॉमन से हमारा काम, काम चलाना पड़ेगा, ठीक। अच्छा, अगर आपको चतुर्भुज के विपरीत चाहिए होता तो हमारा आंसर फटाक से आ जाता। कैसे? क्योंकि त्रिभुज देखो जो है ये सॉरी इसको वृत्त और स्टार, और देखो यहाँ पर भी वृत्त और स्टार, तो चतुर्भुज के अपोजिट प्लस आ जाता साइन एक और तीन से, लेकिन हमको वो चाहिए नहीं है। तो अब आप यहाँ पर आप वन कॉमन ट्रिक लगाओ, तो कैसे? प्लस यहाँ पासा नंबर एक, पासा नंबर एक एंड पासा नंबर दो से क्या लगाएंगे? वन कॉमन ट्रिक। तो यहाँ पर देखो प्लस है पासा नंबर एक में, तो प्लस लिखेंगे, और प्लस के बाद क्या लिखेंगे? स्टार लिखेंगे, और स्टार के बाद क्या लिखेंगे? ये तारांकित लिखेंगे, ठीक है। अब उसके बाद पासा नंबर दो में प्लस लिखेंगे, और प्लस के बाद घड़ी की दिशा में, जैसा हम लोग सभी जानते हैं घड़ी की दिशा में घुमा जाता है, तो प्लस के बाद फिर त्रिभुज लिखेंगे, और त्रिभुज के बाद और इसमें भी दो कॉमन है तो हमारा आंसर नहीं आ पाएगा यहाँ से भी। तो देख रहे हैं आप, इसमें भी दो कॉमन मिल गया, क्योंकि यहाँ देखो, ये देखो, ये कॉमन ये कॉमन है तो आपका स्टार के अपोजिट त्रिभुज आ जाएगा, लेकिन हमारा जो आंसर चाहिए था वो नहीं आ पाएगा, तो इसको आप हटाइए, तो ये नहीं बन पाया। ठीक है, और कोई पासा हमको देखना पड़ेगा। तो अब पासा कौन सा देखें, तो हम पासा देखते हैं पहला और तीसरा देखो, तो यहाँ पर पहले और तीसरे में भी नहीं बन पाएगा, क्योंकि पहले और तीसरे में भी दो कॉमन है, एक आपका वृत्त कॉमन है और एक आपका स्टार कॉमन है, तो यहाँ पर भी वृत्त कॉमन है, स्टार कॉमन नहीं बन पाएगा। तो आप दूसरे और तीसरे को देखो, तो दूसरे तीसरे को आप अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक कॉमन है, तो यहाँ पर कौन सा कॉमन है, एक कॉमन है, वो भी वृत्त ही कॉमन है। तो अब देखते हैं क्या कहानी आती है। तो वृत्त अगर हम लेते हैं तो यहाँ पासा नंबर दो और तीन से, तो यहाँ पर दो और तीन से वृत्त अगर लेते हैं तो वृत्त के बाद प्लस आएगा और फिर त्रिभुज आएगा। यहाँ पर वृत्त लेते हैं, वृत्त के बाद चतुर्भुज आ जाएगा और चतुर्भुज के बाद में स्टार आ जाएगा। अब बताओ कौन सा अंक नहीं आया है। देखो प्लस के अपोजिट हो गया चतुर्भुज, तो ये हमारा आंसर चतुर्भुज तो नहीं होगा। स्टार के अपोजिट हो गया त्रिभुज, तो ये स्टार हमारा तो आंसर नहीं होगा, और प्लस के अपोजिट त्रिभुज था, ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। तो अब दिए गए ऑप्शनों में हमारा राइट आंसर है डी, मतलब इनमें से हमारा कोई आंसर नहीं है। ठीक है, इस हिसाब से अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। तो देखो सबसे पहले आप यही चेक कर लो कि आप देख रहे हैं कि प्लस के अपोजिट तो चतुर्भुज हो गया, तो अभी हमसे पूछा गया वृत्त के अपोजिट, तो वृत्त के अपोजिट यहाँ पर हमारा कोई ऐसा ऑप्शन नहीं था जो हम लोग लगाते। वैसे अगर हम वृत्त के अपोजिट जानना चाहें तो क्या आंसर होगा, तो देखो हमारे पास अगर कोई सिंबल इसमें दिख रहा होगा तो हम बता सकते हैं। जैसे क्या स्टार है तो वृत्त हो सकता है, नहीं, स्टार तो हमारा त्रिभुज के अपोजिट है। क्या वृत्त के अपोजिट वृत्त हो सकता है? बिल्कुल नहीं। वृत्त के अपोजिट वृत्त कैसे हो पाएगा? बिल्कुल नहीं। क्या प्लस हो सकता है? बिल्कुल नहीं, प्लस तो चतुर्भुज के अपोजिट है, तो यहाँ भी प्लस नहीं, चतुर्भुज के अपोजिट है। ये त्रिभुज स्टार के अपोजिट है, वृत्त के अपोजिट वृत्त हो नहीं सकता। प्रश्न नंबर तीन में वृत्त के अपोजिट वृत्त हो नहीं सकता, चतुर्भुज तो वो प्लस के अपोजिट है और स्टार जो है त्रिभुज के अपोजिट है, यानी कि हमारा इसमें से हम लोग आंसर नहीं है, हमारा इसमें से कोई भी आंसर नहीं है। ठीक है, यहाँ पर इसीलिए हमारा राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। ठीक है, ये बड़ा अच्छा सवाल था जिसको हमें सोचने में थोड़ा टाइम भी लग गया। अगला सवाल देखिए, ये उससे भी खतरनाक सवाल है, इसमें बच्चे काफी गलत कर कर आते हैं, उनको लगता है कि हम सही कर कर आए हैं। ठीक है, तो आइए इस चीज को हम लोग यहाँ पर तुम्हारी गलत फहमी दूर करते हैं। जैसे पूछा गया है पीले रंग के विपरीत क्या होगा, तो हमने जैसे यहाँ पर पीला रंग देखा, तो अगर हमने यहाँ पर पीला रंग देखा है, ये देखो पीला लिखा हुआ है, तो आप देखो नारंगी बैंगनी है, तो अगर आप देखोगे कि नारंगी बैंगनी पासा नंबर दो में भी है, मतलब ये पासा नंबर एक, दो, तीन और ये pasa नंबर चार। अगर आप pasa नंबर एक और दो में देखो तो नारंगी बैंगनी है दोनों जगह, तो नारंगी यहाँ भी है, बैंगनी नहीं, नारंगी बैंगनी नहीं है, तो pasa नंबर एक दो में नारंगी बैंगनी नहीं है। तो अब देखो pasa नंबर एक में हम देख रहे थे पीले के अपोजिट हमको चाहिए, तो नारंगी बैंगनी इसमें तो नहीं मिला, अरे मिला तो यार, नारंगी ऊपर है बैंगनी नीचे है, तो पीला के नीचे सीधे नीला दिख रहा है, लेकिन ये कहानी गलत हो जाएगी। देखो पीला अगर आप pasa नंबर एक और दो में देख रहे हो, नारंगी बैंगनी है नीचे यहाँ pasa नंबर एक में, और नारंगी बैंगनी यहाँ पर है, तो देखो दोनों जगह यहाँ पर भी नारंगी बैंगनी, तो पीले का अपोजिट सीधा नीला आ गया, तो नीले पर हमको लगा देना चाहिए, नहीं गलत हो जाएगा। ये चीज़ अब आप आगे और मिलाकर देखो, जैसे अगर आप pasa नंबर दो में देखो तो यहाँ बैंगनी है और जो है नारंगी है, तो बैंगनी नारंगी है, ठीक है जी। अब और मिलाते हैं हम थोड़ा, अभी हमारा जो आंसर आया है वो पीले के अपोजिट नीला आ चुका है, पीले के अपोजिट नीला आ चुका है। देखते हैं कि हमारा आंसर वेरिएशन होता है कि नहीं, तो नहीं होता है तो फिर हमारा ये आंसर हो जाएगा। जैसे यहाँ पर और भी मिला लीजिए, जैसे यहाँ पर लाल है, हरा है, लाल है, नीला है, तो लाल है और नीला, नाल देखो यहाँ से देखो लाल और नीला इसमें है, pasa नंबर तीन में देखो लाल नीला है और इसमें देखो लाल नीला है, तो तीनों है, मतलब दो कॉमन हो गए, तो बचा क्या हरा और ये बचा पीला। तो अब देखो यहाँ पर आ गया है पीले के, पीले के अपोजिट हरा, तो ये बात गलत हो जाएगी यार, पीले के अपोजिट अभी तुम नीला कह रहे थे, अब पीले के अपोजिट हरा कह रहे हो, तो इसका मतलब आपका आंसर जो है वेरिएशन हो चुका है। अब आपको इसमें ऐसे लगाना है जहां पर वन कॉमन हो, दो कॉमन से यहाँ पर नहीं आंसर वेरिएशन हो रहा है, तो आप ऐसा pasa पकड़िए जिसमें केवल वन कॉमन हो। तो ऐसी स्थिति में आपको ये चीज़ चेक कर लेनी चाहिए फटाफट, ठीक है। अच्छे लेवल का सवाल है ये। तो आप सबसे पहले हम लोग यहाँ पर ये चेक करेंगे कि इसमें जो है कौन जो है वन कॉमन है, जो वन कॉमन होगा वहीं से ये लगेगा बढ़िया तरीके से, ठीक है। तो आपको वन कॉमन ट्रिक से अपनाना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ढूंढते हैं ऐसे पासे जिसमें वन कॉमन हो। तो देखो यहाँ पर कोई वन कॉमन हो रहा, हमको चाहिए पीले के अपोजिट, ठीक है भाई, पीले के अपोजिट चाहिए आपको, तो पीला यहाँ है, तो आप ऐसा रंग ढूंढिए तो जिसमें जो है वन कॉमन हो। तो यहाँ नीला है, लाल है, तो देखो यहाँ नीला है लेकिन लाल नहीं है, तो हमारा आंसर आ चुका है, मतलब वन कॉमन हमें मिल गया pasa नंबर दो एंड pasa नंबर तीन में कौन कॉमन है। तो आप देखिए यहाँ नारंगी है, यहाँ नारंगी है, नहीं है, यहाँ बैंगनी है, यहाँ बैंगनी है, नहीं है, यहाँ नीला है, यहाँ नीला है, हाँ, तो ये नीला pasa नंबर दो में नीला, तो यहाँ हम लोग लिखेंगे नीला, और नीले के बाद में क्या लिखेंगे, नीला के बाद में लिखेंगे बैंगनी, और बैंगनी के और बैंगनी के बाद में लिखेंगे नारंगी।
ठीक है, अब यहाँ पर जो क्या कॉमन था वो नीला था। नीले के बाद में अब इधर पहले नीला लिखिए, जो कॉमन है वो वर्ड हम लोग लिखते हैं। नीले के बाद में लिखेंगे पीला और पीले के बाद में लिखेंगे लाल। तो अब यहाँ पर हमारा आंसर सही आएगा। तो नीला तो नीला चला गया, चूंकि हमको पीले के विपरीत चाहिए तो पीले के विपरीत यहाँ आएगा बैंगनी। ये देखिए पीले के अपोजिट बैंगनी आएगा, आंसर नंबर डी है। और लाल के अपोजिट आएगा नारंगी। तो कभी भी अगर आपको ऐसा सवाल दिखे जिसमें आपको वेरिएशन होता दिखे, चार चार जो पासे दिए होते हैं, तो आपको खासकर काफ़ी ध्यान रखना पड़ता है कि हमें कोई ऐसा आंसर देखने को तो नहीं मिला जिसमें काफ़ी वेरिएशन हो। ठीक है, तो ये हमारा आंसर निकल के आया है। अब यहाँ पर पूछता था कि नारंगी के अपोजिट क्या है, लाल। और अगर आपसे नीले के अपोजिट पूछा जाता तो नीले के अपोजिट अभी हम लोग क्लियर नहीं कर सकते कौन सा रंग होगा। ठीक है, यहाँ पर कोई डिजिट नहीं है जो बाकी बचा हो, तो बाकी बचा होगा अभी क्या पता क्या है, नीले के अपोजिट हरा है कि कौन सा रंग है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, तो आप ऐसे पासा ढूंढेंगे जिसमें हम लोग नीले का अर्थ निकाल सकते हो। नीले जिसमें, जैसे हमने ऐसे पासे ढूंढे जिसमें पीले का विपरीत हमको फटाक से मिल गया। जैसे अब हमको नीले का निकालना होता तो हम लोग ऐसे पासे ढूंढते जिसमें नीला अपना काम कर दे। ठीक है, ऐसे पासे हम लोग ढूंढते नीले वाले का, तो वो हमारा आंसर कर पाता। ठीक है, तो कोई भी ऐसे पासा ढूंढ लेते जिसमें हम लोग नीला का आंसर कर पाते। आपको चिंता नहीं करनी है, इसके सबसे हम लोग कम से कम लगभग सौ सवाल हम लोग यहाँ पर इसके प्रैक्टिस करेंगे और उसको आप बने रहिए हाईवे क्लास यूट्यूब चैनल पर। आपके जो विभिन्न एग्जामों में जिसमें चार चार पासे दिए गए हैं, तीन तीन पासे दिए गए हैं, चार चार दिए गए हैं और सब में नारंगी, नीला, हरा और सिंबल, ये सारे पासे हम लोग एक साथ करेंगे। पहले आप थ्योरी पढ़ लो, जब हम प्रैक्टिस कराएं तो आप ये ना सोचो कि ये सर कैसे हो गया, ये चीज़ हम कहना चाह रहे हैं। आपको थ्योरी वहाँ के पीछे की याद होनी चाहिए। ओके, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाइए। थैंक यू, धन्यवाद।